Hello everyone, welcome करता हूं मैं अपने YouTube channel judicial adda पे। और इस वीडियो में हम लोग limitation Act के कुछ एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले इसी वीडियो का पार्ट वन हमने अपलोड कर दिया है दो दिन पहले ही, और हमने आपको प्रॉमिस किया था कि इसका सेकंड पार्ट बहुत ही जल्द लेके आएंगे। तो rajasthan judiciary और Haryana judiciary को ध्यान में रखते हुए हम वीडियोस के सीरीज चला रहे हैं, एमसीक्यूज के सीरीज चला रहे हैं। आपको सारे एक्ट पे वन बाय वन सीरीज आपको वीडियोस मिलते रहेंगे, एमसीक्यूज मिलते रहेंगे। इसके फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट में हमने प-, अ, पच्चीस क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज भी हम लोग पच्चीस से तीस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे बहुत ही जल्दी। तो बने रहिए वीडियो को, वीडियो, वीडियो के साथ और वीडियो को, अ, लास्ट तक देखें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। और अगर आप मेरे वीडियो चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें। ओके, सो आइए चलते हैं जल्दी से, without wasting your time first question पे हम लोग चलते हैं। आज का पहला सवाल है कि to which kind of litigation provisions of section five of the act are not applicable. ये क्या सिंपल सा कह रहा है, सेक्शन फाइव किस पे एप्लीकेबल नहीं है। तो सेक्शन फाइव देखिए, सूट पे भी एप्लीकेबल नहीं है, एग्जीक्यूशन पे एप्लीकेबल नहीं है, इलेक्शन पिटीशन पे भी एप्लीकेबल नहीं है। तो यहाँ पे D is the correct answer. मैं आपको बता दूं कि limitation Act जो है एप्लीकेशन, सूट, अपील पे, अ, अप्लाई होता है। तीन चीजें हैं जिसपे limitation Act अप्लाई होता है। लेकिन limitation Act के कुछ सेक्शन है कि कभी-कभी वो सिर्फ सूट और, अ, एप्लीकेशन पे अप्लाई होता है, कभी-कभी वो सिर्फ अपील और एप्लीकेशन पे अप्लाई होता है। तो ये आपको देखना पड़ेगा कौन सा सेक्शन किस पे अप्लाई है। सेक्शन पांच जहां तक बात करता है, ये बात करता है कि अगर एक जेन्युइन रीजन है, स्पेसिफिक सफिशिएंट कॉज है, तो कोई भी जो अपील करता है, अपीलेंट है या जो एप्लीकेशन लगाने वाला है, है ना, और उसको, अ, अगर वो सफिशिएंट कॉज देता है तो उसको और पीरियड मिल सकता है, अगर कोर्ट को सेटिस्फाई कर ले जाता है तो, तो और उसको मतलब कि limitation Act खत्म होने के बाद, लिमिटेशन पीरियड खत्म होने के बाद भी, प्रिस्क्राइब पीरियड खत्म होने के बाद भी उसको और एक्स्ट्रा टाइम भी मिल सकता है, अगर उसने कोर्ट को सेटिस्फाई कर दिया कि कोई सफिशिएंट कॉज था इसलिए मैं विद इन पीरियड अपील नहीं ला सका। इस तरीके से सेक्शन फाइव बताता है। By which method remedy of time barred debt may be obtained by a decree. तो यहाँ पे नन ऑफ the above है। सेक्शन थ्री इससे रिलेटेड आप पढ़ सकते हैं, वहां पे है कि मैंडेटरी प्रोविजन बताया है कि अगर जो प्रिस्क्राइब पीरियड है उसके बाद आप लाते हो तो वो डिसमिस कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं ना टाइम बार्ड डेट कैसे ऑब्टेन किया जा सकता है, टाइम बार्ड डेट का कोई ऑप्शन नहीं है, वो डिसमिस कर दिया जाएगा आपका। तो ये नन ऑफ the above है। Section six of the Limitation Act pertaining to legal disability is applicable to suit and execution of decree, appeal, both A and B, none of the above. The correct answer is A option है। मैं आपको बता दूं सेक्शन सिक्स में लीगल डिसेबिलिटी है। लीगल डिसेबिलिटी का मतलब ये होता है, ये कहते हैं कि जब सूट या एप्लीकेशन लगाया जाता है एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के लिए, तो मान लिया जब प्रिस्क्राइब पीरियड स्टार्ट हो रहा है, रिकंड हो रहा है, उस स्टार्टिंग पॉइंट पे मान लिया जो सूट फाइल करने वाला क्या कहते हैं उसको, प्लेंटिफ या जो एप्लीकेशन लगा रहा है एग्जीक्यूशन का, वो उस टाइम मान लिया कि माइनर है या मान लिया कि इडियट है, है ना, या मान लिया पागल आदमी है उस टाइम, है ना, जिस टाइम उसका पीरियड स्टार्ट हो रहा है, तो उतना पीरियड जब तक वो सही नहीं हो जाता तब तक उसका एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। जब वो सही हो जाएगा फिर वहां से उसका लिमिटेशन पीरियड स्टार्ट होगा। ये कहता है सेक्शन 28 लीगल डिसेबिलिटी के बारे में बोलता है। Section 6 of the Limitation Act pertaining to legal disability is not applicable to, obviously बात है अपील, मैंने आपको बताया कि सूट और application for execution of decree पे ही ये एप्लीकेबल होता है लीगल डिसेबिलिटी वाला, तो जाहिर सी बात है अपील पे एप्लीकेबल नहीं है, तो B is the correct option. Next question, who comes within the ambit of legal disability. अभी अभी मैंने आपको बताया कि जो लीगल डिसेबिलिटी है वो माइनर को कवर करता है, यानी कि अगर कोई माइनर है तो वो लीगल डिसेबिलिटी के डेफिनेशन में आ जाएगा, इंसेन है या इडियट है, तो यानी कि ए बी सी तीनों करेक्ट है, तो आप जी वाला ऑप्शन ये वाला करेक्ट कर दो, G is the correct answer. Who does not come within the ambit of legal disability, तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे माइनर, इंसेन, इडियट को छोड़ के इंसॉल्वेंट और पॉपर, इंसॉल्वेंट और पॉपर है, ये और है, इंसॉल्वेंट और pauper, convicted person suffering from incurable leprosy, तो ये सब एक्सक्लूड कर दिए गए, ये सब लीगल डिसेबिलिटी के डेफिनेशन में नहीं आते, हमें सेक्शन वाइज चलना है। जो सेक्शन 6 लीगल डिसेबिलिटी कहता है उसके अकॉर्डिंग कहीं इन सब का नाम नहीं है, इंसॉल्वेंट या पॉपर या कन्विक्टेड, है ना। हाँ पॉपर है, अगर आप गरीब हैं तो जब पॉपर के लिए अप्लाई आप करते हैं तो जब आप, होता है ना कि जब कोई पॉपर या गरीब होता है तो एज ए पॉपर वो सूट इंस्टीट्यूट करने के लिए उसे पहले कोर्ट में अप्लाई करना पड़ता है, एप्लीकेशन लगाना पड़ता है। तो जब वो एप्लीकेशन लगाएगा, जब उसका एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगा तो इस टाइम ड्यूरेशन को एक्सक्लूड कर दिया जाता है, इसको काउंट नहीं किया जाता, वो अलग चीज है। लेकिन सेक्शन 6 में लीगल डिसेबिलिटी में ये यहाँ पे प्रॉपर वर्ड नहीं है। Regarding plea of limitation amongst the following statements, which statement is correct? Plea of limitation के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? By mutual consent of both the parties limitation may be relinquished. भाई दोनों पार्टीज अगर आपस में सहमत कर लें तो क्या लिमिटेशन पीरियड उसको रिलिंक्विश्ड माफ किया जा सकता है? By written plea of party limitation may be relinquished, ऐसा है। Court as per its discretion in the interest of justice may ignore the period of limitation, क्या ऐसा है? None of the above I think है, ऐसा कुछ नहीं है। सेक्शन 3 यहाँ पे भी एप्लीकेबल हो जाएगा। एक बार जो प्रिस्क्राइब पीरियड है वो खत्म हो गया तो डिसमिस कर दिया जाएगा आपका सूट, है ना। ये थोड़ी कि आपस में प्लेंटिफ डिफेंडेंट तय कर ले, भाई देखो पीरियड ऑफ लिमिटेशन मेरा सूट फाइल करने का इतना दिन था, चलो तुम हम हम जो है लिमिटेशन खत्म होने के बाद भी हम सूट ला रहे हैं, तुम क्या इससे राजी हो? म्यूचुअल कंसेंट कर ले डिफेंडेंट प्लेंटिफ तो जाके वो सूट फाइल कर सकेंगे, ऐसा नहीं है। ऐसा होता तो मैनिपुलेशन होने लगेगा, फिर तो Limitation Act का कुछ मतलब ही नहीं बनेगा। Subject to the provision of section 4 से लेके 24, every suit, appeal and application presented after the prescribed period. ये मैं यहीं से बता रहा था जब भी मैं आपको कह रहा था तो कोई प्रिस्क्राइब पीरियड है उसके खत्म होने के बाद क्या होता है, डिसमिस हो जाता है, तो यही सेक्शन 3 है ये, इसके लिए आप सेक्शन 3 रिफर कर सकते हैं। सेक्शन 3 को मद्देनजर रखते हुए मैं ये बात बोल रहा था। तो यहाँ पे यही है, शैल बी डिसमिस्ड, में बार बार वर्ड यूज कर रहा था, शैल बी डिसमिस, डिसमिस कर दिया जाएगा, मैंडेटरी प्रोविजन है ना।
एक बार प्रिस्क्राइब पीरियड खत्म हो गया तो डिसमिस कर दिया जाएगा। Where the prescribed period for any suit, appeal or application expires on a day when the court is closed, the suit, appeal or application may be instituted, preferred or made on the date. जब कोर्ट दोबारा ओपन होता है, ये आपको मिल जाएगा सेक्शन 4 में, वहां पे प्रोविजन है कि जिस दिन मान लिया कि आपका जो अपील या सूट दायर करने का या एप्लीकेशन लगाने का टाइम है, लास्ट डे जिस दिन है उस दिन कोर्ट ही बंद है, मतलब कि आपके पास 6 महीने थे तो आप छठवें महीने के आखिर में आखिरी दिन पे कोर्ट गए तो पता चला कोर्ट बंद है, तो अब क्या होगा, आपको क्या एक्स्ट्रा डे मिलेगा? हाँ जी मिलेगा। आप जिस दिन कोर्ट दोबारा खुलेगी, चाहे अगले दिन, चाहे 2 दिन बाद, चाहे 10 दिन बाद, तो जिस दिन कोर्ट रीओपन होगी उस दिन आप अपना सूट इंस्टीट्यूट कर सकते हो या अपील प्रीफर कर सकते हो या एप्लीकेशन लगा सकते हो। Nothing is, nothing in section 6 और 7 applies to suits to enforce, nothing in है ये, नथिंग इन सेक्शन 6 और 7। सेक्शन 6 में जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि लीगल डिसेबिलिटी था, सेक्शन 7 में क्या है, सेक्शन 7 में आप ये कह सकते हैं कि disability of one of several persons है, है ना। तो वहां पे कह रहे हैं नथिंग इन सेक्शन 6 और 7 applies to suits to enforce matrimonial rights, rights of preemption, यहाँ पर राइट ऑफ प्रीएम्पशन है 35 का। Next question, where once time has begun to run, any subsequent disability or inability to prevent any suit or application. अब ये कह रहे हैं जब एक बार टाइम रन करने लगता है, जैसे कि मान लिया कि आपको कहा गया कि आपको ये सूट फाइल करने के 6 महीने आपके पास है ना, और आपका लिमिटेशन है, आपका टाइम जो है स्टार्ट हो गया, आपकी घड़ी टिक टिक स्टार्ट हो गई, तो कहते हैं कोई बाद में सब्सिक्वेंट अगर डिसेबिलिटी या इनेबिलिटी होती है ना, तो उससे रुकता नहीं चीजें, उससे आपका जो टाइम रनिंग है रुकेगा नहीं। जैसे मान लिया कि आपके पास सूट इंस्टीट्यूट करने का, करने का 6 महीने थे, ठीक है, एक महीना बीत गया, 2 महीने बीत गया, आपने सूट इंस्टीट्यूट नहीं किया, तीसरे महीने में आप मान लिया पागल हो गए, ल्यूनेटिक हो गए या इडियट हो गए, तो ये फिर रुकेगा नहीं, टाइम चलता रहेगा, आपके पास छह ही दिन, छह ही महीने का टाइम रहेगा। तो ये डज नॉट स्टॉप में आप कह सकते हैं कि A is the correct answer. Under section 12 subsection 1 of Limitation Act 1963, in computing the period of limitation for any suit, appeal or application, the day, the day ये see from which such period is to be reckoned, जहां से वो पीरियड स्टार्ट होना है वो एक्सक्लूड कर दिया जाता है ना। जैसे मैंने आपको कहा कि आज से 17 अक्टूबर 2021 से आपके पास 6 महीने का टाइम है, प्रिस्क्राइब टाइम है LIMITATION ACT के तहत इस सूट को इंस्टीट्यूट करने का, तो 17 अक्टूबर को छोड़ दिया जाएगा, 17 तारीख को छोड़ के 18 से काउंट होगा आपका 6 महीना, ये वो यहाँ पे बता रहे हैं, ऐसा सेक्शन 12 सबसेक्शन 1 में लिखा है। Next question, in computing the period of limitation for an appeal or an application for leave to appeal or for revision or review of a judgment, the day on which the judgment computed complained of was pronounced and the यहाँ पे आप बी वाला ऑप्शन देखिए, टाइम जितना कॉपी उस डिक्री या उस सेंटेंस या ऑर्डर की कॉपी लेने में जितना टाइम लगेगा वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। ऐसा कहाँ पे लिखा है सर? ऐसा लिखा है भैया सेक्शन 12 सबसेक्शन 2 में। सेक्शन 12 क्या बताता है? पूरा का पूरा सेक्शन 12 क्या बताता है? वो 12 ये बताता है कि कौन सा टाइम जो है एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। वो कहता है जो लीगल प्रोसीडिंग है, लीगल प्रोसीडिंग में जितना टाइम जाता है वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। जैसे मान लें कि आपको अपील में जाना है, आपके अगेंस्ट में डिक्री पास हुई, आप जजमेंट डेटर बन गए, now you have to go to the appeal. अब अपील का प्रोविजन आपने सीपीसी में पढ़ा है कि कॉपी ऑफ डिक्री आपको लेनी पड़ती है, अपील के साथ एक कॉपी अटैच करनी पड़ती है डिक्री की। तो वो जो आपको अगर कॉपी चाहिए डिक्री की ओरिजिनल या फोटोकॉपी, तो आप अप्लाई करते हो कोर्ट में, तो जो अप्लाई करने में, रिसीव करने में, कॉपी आने में आपके घर में जो टाइम लगा वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। वहां से आपका छह महीने नहीं स्टार्ट होगा। जब आपको कॉपी मिल जाएगी तो वहां से आपका छह महीने स्टार्ट होगा, वहां से आपको अपील करना पड़ेगा छह महीने के अंदर। तो this is the whole scenario of section 12। ये पार्ट 3 में पूरा का पूरा बताता है पीरियड ऑफ लिमिटेशन कैसे कंप्यूट करते हैं। Next question, in which section or subsection it has been provided that in computing the period of limitation for an application to set aside an award, the time requisite for obtaining a copy of the award shall be excluded. ये भी एक्चुअली सेक्शन 12 से है। सेक्शन 12 में एक्चुअली चार सबसेक्शन है, सबसेक्शन 1, 2, 3, 4। तो अलग अलग लीगल प्रोसीडिंग में चीजें अलग अलग बताई गई। अब यहाँ पे सबसेक्शन 4 में क्या बताता है कि अगर अवार्ड पास हुआ है आपके अगेंस्ट में और आप उसके खिलाफ जो है जाना चाहते हो आगे, है ना, तो सेट असाइड करवाना चाहते हो, जो भी है, तो वो कहते हैं जितना अवार्ड की कॉपी लेने में टाइम वेस्ट होगा उसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। ये सबसेक्शन 12 सबसेक्शन 4 में कहते हैं। What is the meaning of the phrase time requisite for obtaining a copy? तो यहाँ पे जो टाइम कॉपी रिसीव करने में, ऑब्टेन करने में लगे वो क्या मतलब मिनिमम टाइम या मैक्सिमम टाइम या रीजनेबल टाइम या एक्चुअल टाइम। यहाँ पे एक्चुअल टाइम अगर मान लिया छह महीना हो गए कॉपी रिसीव करने में, छह महीने लग गए, तो छह महीने एक्सक्लूड कर दिए जाएंगे, कोई मैक्सिमम मिनिमम नहीं है। In which section of the Limitation Act a provision relating to the exclusion of time in cases where leave to sue or appeal as a pauper is applied for has been provided? मैंने pauper से रिलेटेड एक सेक्शन आपको बताया था, वो सेक्शन 13 में वो कहता है कि अगर आपने कोई अपील के लिए या सूट के लिए एज ए पॉपर कोई सूट दाखिल करना चाहते हो या अपील दाखिल करना चाहते हो एज ए पॉपर बन के, तो इसके लिए एप्लीकेशन लगाना पड़ता है कोर्ट में। तो वो जितना टाइम वहां पे होगा तो वो कि आप भाई आप, आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट करने में जितना टाइम लगेगा वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। Under section 14 of Limitation Act, time of proceeding bona fide in court without jurisdiction is excluded. In this context, what kind of jurisdiction has been intended? तो यहाँ पे jurisdiction का मतलब pecuniary jurisdiction भी है, टेरिटोरियल। जब मैंने आपको सीपीसी पढ़ाया था तो आपको पता होगा, जो लोग हमसे पढ़े हैं judicial adda के प्लेटफॉर्म पे जिन लोगों ने भी पढ़ा है वहां पे आपको बताया गया था जुरिस्डिक्शन कितने तरह के होते हैं। पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन होते हैं, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होते हैं, सब्जेक्ट मैटर से संबंधित जुरिस्डिक्शन होते हैं। पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन का मतलब क्या होता है कि मॉनेटरी टर्म में जुरिस्डिक्शन।
एक कोर्ट का मान लिया कि एक कोर्ट जो है ये पचास हजार से ज्यादा फाइन नहीं लगा सकती, तो इसको हम कहेंगे पिक्यूनरी ज्यूरिसडिक्शन। टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब ज्यूरिसडिक्शन वाइज जो है एरिया वाइज किस, किस हद तक उनका ज्यूरिसडिक्शन है, है ना, यानी कि बाराबंकी है, बाराबंकी में कोई कोर्ट है तो उनसे कहते हैं कि बाराबंकी में जितने भी मामले होंगे सिविल से रिलेटेड आपके हाथ में आएंगे चीजें, तो इनको कहा जाएगा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन। सब्जेक्ट मैटर से संबंधित ज्यूरिसडिक्शन का मतलब कि मतलब कि मैट्रिमोनियल कोर्ट एक स्पेशल बना दिया कि भाई शादी उदी से रिलेटेड, डिवोर्स से रिलेटेड आपके पास केसेस आएंगे, तो that is called jurisdiction regarding subject matter. तो यहाँ पे तीनों के कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है ज्यूरिसडिक्शन। ए, यहाँ पे ई वाला ऑप्शन है, ए और बी और सी। Provisions of section 15 of limitation act do not apply to, किस पे अप्लाई नहीं होता, तो आप कह सकते हैं कि अपील पे अप्लाई नहीं होता। सेक्शन 15 क्या है, exclusion of time in certain other cases, है ना, अदर केसेस में कोई अगर एक्सक्लूड करने का टाइम वो बताते हैं तो वहां पे ये बात करता है सूट और एप्लीकेशन फॉर एग्जीक्यूशन पे ये सेक्शन अप्लाई होता है, अपील पे नहीं अप्लाई होता। Under section 15 of this act in which cases exclusion of time has been provided, तो आप ये कह सकते हो पीरियड ऑफ नोटिस या time requisite for obtaining the pre consent और सैंक्शन। सेक्शन 15 में एक्चुअली बताया है कि मान लिया कि किसी कोई सूट इंस्टीट्यूट करने से पहले आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेना है, कंसेंट लेना है ना, आ, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट से आप लीव लेके आओगे, कंसेंट लेने अप्लाई करोगे, एप्लीकेशन लगाओगे, उनका कंसेंट मिलेगा, तो ये सब टाइम एक्सक्लूड कर दिया जाता है। तो वो सेक्शन 15 बताता है कि exclusion of time in other cases. Section 13 क्या बता रहा था, exclusion of time in legal proceeding. Section 15 क्या बता रहा है, exclusion of time in certain other cases. तो अदर केसेस में यही सब आ जाता है। कभी कोई सूट फाइल करने के लिए मान लिया आपको स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए तो स्टेट गवर्नमेंट के पास पहले आप जाएंगे, स्टेट गवर्नमेंट से परमिशन लेंगे, परमिशन मिलेगा, तो जितना ये टाइम बर्बाद होगा इस सब चीजों में वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, है ना। आपका जब आप कंसेंट मिल जाएगा तब आपका पीरियड स्टार्ट होगा। ये ऑल ऑफ द अबव है। Under which section of Limitation Act it has been enshrined that in computing the period of limitation for a suit for possession by purchaser at a sale in execution of a decree, time during which a proceeding to set aside the sale has been prosecuted shall be excluded. तो यहाँ पे सेक्शन 15 सबसेक्शन 4 है, वही वाला है, ये सबसेक्शन 4 को आप पढ़ लेना, सेक्शन 15 का समझ में आ जाएगा आपको। In case the death of person happens before the accrual of the right to sue, period of limitation shall be computed from the time when. ये सिंपल सी बात ये कह रहे हैं कि जब कोई इंसान मर जाता है, उसका राइट टू सू एक्रू होने से पहले मान लिया वो मर गया, <clears throat> तो पीरियड ऑफ limitation जो कहां से उसका स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे ए वाला करेक्ट है, जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव उस मरे हुए आदमी का होगा वो कैपेबल हो जाता है सूट इंस्टीट्यूट करने के लिए, या एप्लीकेशन जो भी करना वो कैपेबल हो जाएगा, है ना। तो time from when the legal representative of deceased become capable. मान लिया कि एक इंसान है, उसको सूट दाखिल करना था, वो मर गया, ठीक है, तो मरने के बाद उसका बच्चा होगा, मान लिया उसका बच्चा 15 साल का है, तो अभी तो वो माइनर है, लीगल डिसेबिलिटी उस पर अप्लाई हो गई, तो जब वो बच्चा 18 साल का होगा तो फिर 18 साल से पीरियड ऑफ limitation स्टार्ट होगा उस आदमी के लिए सूट दायर करने के लिए, 16 से 18 साल एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे बता रहे हैं। सेक्शन 17 relating to the effect of fraud और mistake does not apply to, fraud और मिस्टेक वाला अपील पे अप्लाई नहीं होता, सूट और एप्लीकेशन पे अप्लाई होता है।
48, fresh period of limitation shall be computed from the date of acknowledgement. What are the valid condition of the acknowledgement? इसके लिए आप सेक्शन 18 को पढ़ लीजिएगा, वहां पे एक्नॉलेजमेंट की बात कही गई है। तो all of the above, acknowledgement of liability in respect of property और debt, acknowledgement should be of existing present liability, intention of the acknowledgement should be clear, या all of the above है। Which is not an essential condition of a valid acknowledgement? ये राइटिंग में होना चाहिए, ये एसेंशियल कंडीशन है। It must be written by the concern person himself in his own handwriting. अच्छा, ये नहीं है, ये आई थिंक, uh, एसेंशियल कंडीशन नहीं है। It must be signed by the concern person, ये भी एसेंशियल कंडीशन है। Acknowledgement must be before the expiry of the period, भी एसेंशियल कंडीशन है। बी वाला करेक्ट आंसर है। Among the following statements, which statement is false? An acknowledgement may be made by an agent of the person under liability. And if acknowledgement, यहाँ पे डी वाला करेक्ट है। An acknowledgement may be made by any friend, relative, employer or employee of the person under liability, ये गलत है, ये फॉल्स है। एक्नॉलेजमेंट किसी रिलेटिव्स के द्वारा नहीं बनाया जा सकता है ना। सो आई होप कि आपको आज की ये वीडियो समझ में आई होगी और इसी पे limitation Act पे अभी हम लोग 25 क्वेश्चन और लाएंगे। और सब्सक्राइब करिए, मैं दोबारा आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए वीडियो को, ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन मिल सके। और कमेंट में आप बताइए कि आपको किस क्वेश्चन में प्रॉब्लम हुई है, हम आपको उसको एक्सप्लेन करके बताएंगे। Okay, thank you so much everyone for giving your precious time.